कनाडा के प्रधानमंत्री अपनी पत्नी और बच्चों के साथ 7 दिनों के भारत दौरे पर हैं। लेकिन जिस तरह से प्रधानमंत्री Narendra modi ने कनाडा के पीएम से दूरी बना रखी है, उससे चर्चा शुरू हो गई है कि अपने पहले आधिकारिक दौरे पर आए Justin Trudeau को भारत सरकार उचित सम्मान नहीं दे रही है। इससे पहले जब किसी विदेशी राष्ट्राध्यक्ष या प्रधानमंत्री का दौरा हुआ है तो आमतौर पर PM Modi ने प्रोटोकॉल तोड़कर एयरपोर्ट पर जाकर उनकी अगवानी की है। पिछले महीने इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू जब भारत के दौरे पर आए थे तो PM Modi ने प्रोटोकॉल तोड़कर खुद एयरपोर्ट जाकर उन्हें रिसीव किया था। आमतौर पर विदेशी राष्ट्राध्यक्ष या प्रधानमंत्री के भारत आने पर सरकार या प्रधानमंत्री की तरफ से उनके सम्मान में डिनर रखा जाता है। Justin Trudeau के मामले में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। PM Modi और सुषमा स्वराज ने कनाडाई पीएम के स्वागत को लेकर कोई ट्वीट तक भी नहीं किया। वहीं यूपी के सीएम Yogi Adityanath भी इसी रास्ते पर चल रहे हैं। जब Justin Trudeau अपनी परिवार के साथ ताजमहल का दीदार करने आगरा पहुंचे थे, तब सीएम योगी वहां मौजूद नहीं थे। इसके उलट जब इजराइल के पीएम नेतन्याहू ताजमहल देखने आए थे, तब खुद सीएम योगी ने उन्हें रिसीव किया था। भले ही कनाडा के प्रधानमंत्री को भारत में उतनी तवज्जो नहीं मिल रही हो, लेकिन उनके बेटे का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। सोशल मीडिया पर शेयर किए गए एक वीडियो में Justin Trudeau के सबसे छोटे बेटे हैड्रिन हाथ जोड़कर अभिनंदन करते नजर आ रहे हैं।